तो देखिए, आज की इस वीडियो में हम Dielectric Constant या Relative Permittivity के बारे में स्टडी करेंगे। तो इससे पहले आपने Coulomb's Law के बारे में स्टडी की थी और आपने देखा था दो चार्जेस के बीच लगने वाला फोर्स या तो रिपल्सिव फोर्स हो या अट्रैक्टिव फोर्स हो, ये हमेशा मीडियम के नेचर पे भी डिपेंड करता है। अगर आप सपोज that किसी दो चा-, किन्हीं दो चार्जेस को वैक्यूम के अंदर रखते हैं तो आपको दो चार्जेस के बीच लगने वाले फोर्स की मैक्सिमम वैल्यू मिलती है, लेकिन अगर आप उसे किसी अदर मीडियम के अंदर रखते हैं, ग्लास के अंदर रखते हैं या वाटर के अंदर रखते हैं, तो इस फोर्स में थोड़ी सी कमी आ जाती है। कमी आने का कारण यहाँ पे जो आपका ग्लास या वाटर के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो इस फोर्स का अपोज करते हैं, जिससे इस फोर्स में थोड़ी सी कमी आ जाती है। तो अब यहाँ पे हम जानेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे देखा था दो चार्जेस को अगर हम वैक्यूम के अंदर रखें तो लगने वाला फोर्स कितना होगा, one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square होगा। लेकिन अगर इन्हीं दो चार्जेस को हम किसी अलग मीडियम में रखें तो लगने वाला force one by four pi epsilon M Q one Q two by R square होगा। ये किसी भी अलग मीडियम के लिए हो सकता है, वो चाहे ग्लास हो या फिर आपका वाटर हो या कोई अलग मीडियम क्यों ना हो। तो इसका मतलब यहाँ पे अगर मैं इन दोनों का रेशो फाइंड आउट करूँ तो देखिए यहाँ पे मैं इन दोनों को डिवाइड कर देता हूँ, जिससे कि हमें रेशो मिल, मिल जाएगा, अ, मतलब वैक्यूम के अंदर और साथ ही साथ उस अलग मीडियम के अंदर। तो हम इससे ये जान पाएंगे इस रेशो से कि वाटर के अंदर सपोज that ये मीडियम आपका वाटर है, तो वाटर के अंदर इस फोर्स की वैल्यू में कितना चेंज आ जाता है या कितनी कमी आ जाती है, क्योंकि ये फोर्स सबसे ज़्यादा है आपका कहाँ होता है, वैक्यूम के अंदर होता है। तो देखिए यहाँ पे हमने डिवाइड किया, तो डिवाइड करने के बाद यहाँ पे कुछ आपके जो, अ, वेरिएबल्स हैं कैंसिल हो जाएंगे, तो बचेगा आपका केवल वन बाई एप्सिलॉन not और वन बाई एप्सिलॉन एम। तो ये आपका बचा हुआ है। आप यहाँ पे एप्सिलॉन एम को ऊपर शिफ्ट कर दीजिए, तो आपने ऊपर शिफ्ट किया, तो ऊपर शिफ्ट करने के बाद आपको यहाँ पे, अ, जो फोर्स का रेशो कितना मिला, तो एप्सिलॉन बाई एम और एप्सिलॉन ज़ीरो, एप्सिलॉन not. तो देखिए यहाँ पे आपने डिवाइड किया, अब आपको इस फोर्स का रेशो कितना मिला, तो आप ये कह सकते हैं epsilon M by epsilon naught. तो इस रेशो को हम यहाँ पे एप्सिलॉन आर या के के द्वारा रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये दोनों ही कांस्टेंट है। अगर आप इससे रिप्रेजेंट करेंगे तो इसको हम बोलते हैं Relative Permittivity, और अगर के से रिप्रेजेंट करेंगे तो इसको हम कहेंगे Dielectric Constant. अब सपोज that आपको अगर ये रेशो पता है तो आप इसकी मदद से अलग मीडियम में यहाँ पे परमिटिविटी ऑफ, उस गिवन मीडियम की परमिटिविटी को फाइंड आउट किया जा सकता है अगर आपको Relative Permittivity गिवन है। तो देखिए यहाँ पे ये जो हमने फोर्स फोर्सों को फाइंड आउट किया और यहाँ पे हमने ये देखना चाहा कि Relative Permittivity आखिरकार है क्या, तो हम कह सकते हैं Relative Permittivity हमें ये बताता है किसी अदर मीडियम में लगने वाला फोर्स कितने टाइम्स कम होगा एज कंपेयर टू वैक्यूम। तो इसका मतलब क्योंकि हमें पता है वैक्यूम के अंदर सबसे ज़्यादा फोर्स लगता है, तो वैक्यूम के अंदर कितना ज़्यादा फोर्स लगता है as compare to other medium, इस ये हमें बताता है Dielectric Constant. अब यहाँ पे देखिए कुछ आपकी जो Relative Permittivity है कुछ चीज़ों की जैसे फिक्स होती है, जैसे कि वाटर की, वाटर के अंदर आपका 80, वाटर की Relative Permittivity आपकी 81 है। इसका मतलब यहाँ पे ई आर की वैल्यू आपकी 81 है फॉर वाटर। अगर मैं कहूँ आप वाटर की परमिटिविटी बताएँ तो वाटर की परमिटिविटी कितनी होगी, तो आप यहाँ पे ये ई एम फाइंड आउट करेंगे, E naught into E R, जो कि आपका कितना है 81। तो इससे हम कह सकते हैं फॉर वाटर, ये आप सपोज that इसे मान लीजिए वाटर है ये, तो इससे हम कह सकते हैं वाटर के अंदर आपका रिलेटिव वाटर की जो परमिटिविटी है वो 81 टाइम्स ग्रेटर होगी एज कंपेयर टू वैक्यूम। तो इससे हमें ये पता चलता है, लेकिन हमेशा याद रखेंगे क्योंकि फोर्स जो है आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एप्सिलॉन के। इसका मतलब अगर यहाँ एप्सिलॉन not लगाएंगे तो वैक्यूम बन जाएगा, और अगर आप कोई एम लगाएंगे तो अदर मीडियम बन जाएगा। तो याद रखेंगे, तो इसका मतलब फोर्स जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एप्सिलॉन, इन एप्सिलॉन के। इसका मतलब एप्सिलॉन की वैल्यू जितनी बड़ी होगी फोर्स उतना छोटा होगा। तो इसका मतलब वाटर में एप्सिलॉन की वैल्यू काफ़ी बड़ी होती है एज कंपेयर टू वैक्यूम। तो इससे वाटर के अंदर जो वाटर के अंदर दो चार्जेस के बीच लगने वाला फोर्स कम हो जाता है। इससे हम कह सकते हैं ये भी क्लियर हो जाता है यहाँ पे कि फोर्स ऑन वैक्यूम is 81, क्योंकि देखिए फोर्स का रेशो था। अगर आपको यहाँ पे क्या पता है ई आर की वैल्यू को, ई आर की वैल्यू आपको पता है, तो आप ये कह सकते हैं force in vacuum, force upon force in other medium. तो यहाँ पे ई आर की वैल्यू आपको कितनी गिवन है 81। तो रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है आपको वाटर का इतना, इससे आप कह सकते हैं कि वैक्यूम के अंदर आपका 81 टाइम्स फोर्स ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू वाटर। तो यहाँ पे हम वाटर के अंदर हमने ये फाइंड आउट किया 81 टाइम्स कम होता है force as compare to vacuum. याद रखेंगे किसी भी मेटल की जो परमिटिविटी है वो हमेशा इन्फिनिटी होती है। तो इसका मतलब दो चार्जेस, सपोज दैट एक चार्ज मैंने मेटल सीट के इधर रखा है, दूसरा चार्ज मैंने मेटल सीट के इधर रखा है, दो, दोनों चार्जेस को मेटल सीट के दोनों अलग-अलग साइड में रखा है, तो इसका मतलब दोनों चार्जेस पे यहाँ लगने वाला फोर्स जीरो। तो देखिए आज की इस वीडियो में हम Dielectric Constant.